नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चौदह SEPTEMBER-2021 से बनने वाले हरियाणा करंट अफेयर से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question are competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस विश्वविद्यालय के द्वारा विद्यार्थियों के लिए कौशल विकास एवं रोजगार ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की गई है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा, यानी केंद्रीय विश्वविद्यालय। हरियाणा के केंद्रीय विश्वविद्यालय के द्वारा विद्यार्थियों के लिए कौशल विकास एवं रोजगार ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की गई है। केंद्रीय विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 2009 में की गई थी और यह हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले के जंतपाली गांव में स्थित है। बात कर लेते हैं महेंद्रगढ़ जिले की। मध्यकाल में महेंद्रगढ़ को नंदीग्राम, नारनौल व सिंहों का डहर के नाम से जाना जाता था, जिसके कारण से इसका नाम नारनौल पड़ा है। इस क्षेत्र का नाम महेंद्रगढ़ यानी पटियाला के शासक ने अपने पुत्र मोहिंदर सिंह के नाम पर रखा था। ऐसा भी माना जाता है कि महेंद्रगढ़ को मलिक महमूद खान यानी बाबर का जो सेवक है उसने बसाया था। महेंद्रगढ़ का नारनौल शहर पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान जयपुर राज्य का एक भाग था तथा ब्रिटिश शासन के दौरान यह हिसार जिले का भाग बन गया था। महेंद्रगढ़ में नारनौल में अकबर के समय यानी अकबर के समय टकसाल थी, जहां जलाली सिक्के बनाए जाते थे। सत्रहवीं शताब्दी में मराठा शासक तांत्या टोपे के द्वारा एक किले का निर्माण करवाया गया था। महेंद्रगढ़ का नारनौल महर्षि च्यवन की तपस्थली भूमि माना जाता है। नारनौल में पंद्रह ईस्वी में वीरभान ने संतनामी संप्रदाय की स्थापना की थी। महेंद्रगढ़ के नसीबपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांतिकारियों का शहीद स्मारक भी स्थित है। हरियाणा में अरावली मैदान का सबसे ऊंचा भाग नारनौल नगर के दक्षिणी पश्चिमी में कुलताजपुर ग्राम है, जो कि छह सौ बावन मीटर ऊंचा है और इसी को डोसी की पहाड़ी कहते हैं। यह जिला हरियाणा में सरसों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। इसके अलावा खनिज संसाधन भी इस जिले में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं और खनिज ज़्यादा पाने की वजह से इसे खनिजों का शहर भी कहा जाता है। और यह जिला लाख की चूड़ियों के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है। राज्य का एकमात्र ऐसा जिला यानी जिसका जिला मुख्यालय के महेंद्रगढ़ न होकर नारनौल नगर में स्थित है।
और राज्य के इस जिले में कोई भी राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं गुजरता है। महेंद्रगढ़ में हरियाणा का एकमात्र केंद्रीय विश्वविद्यालय जो कि आपकी स्थापना 2009 में की गई थी, जो कि आपका जंतपाली गांव में स्थित है। नारनौल में एक वीरिया बैंक है जहां पर तरल नाइट्रोजन प्लांट लगाया गया है और नारनौल को तालाबों व बावड़ियों का नगर भी कहते हैं। उत्तर भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक पार्क नारनौल में स्थित है और हरियाणा का न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर और नगरीय जनसंख्या वाला जिला भी महेंद्रगढ़ जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस व्यक्ति के द्वारा हिमालय की सबसे ऊंची चोटी सतोपंथ पर तिरंगा फहराया गया है? तो दोस्तों इसको ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी सुनील रोहिला के द्वारा, जो कि हरियाणा के व्यक्ति हिमालय की सबसे ऊंची चोटी सतोपंथ पर तिरंगा फहराया गया है। उत्तराखंड सहित चार राज्यों के छह पर्वतारोही के द्वारा गंगोत्री हिमालय की सबसे ऊंची चोटी सतोपंथ यानी 7775 मीटर ऊंची है, जिस पर सफल आरोहण कर तिरंगा फहराया गया है। सफल आरोहण करने वाले पर्वतारोही के द्वयों में यानी एक महिला सदस्य भी शामिल रही है। और चोटी पर पहुंचने वालों में उत्तराखंड के ग्रुप लीडर शिवराज सिंह पवार सहित ज्योत्सना रावत व अनुज, यानी बात हो रही उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के सीएम कौन है वर्तमान में? पुष्कर सिंह धामी। और यहाँ के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। और उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। सेकंड है हरियाणा। हरियाणा से थे सो यानी सुनील रोहिला। और हरियाणा की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। और हरियाणा के वर्तमान में सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट है राजस्थान के राहुल बेरवा, यानी राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के वर्तमान सीएम कौन है? तो राजस्थान के वर्तमान सीएम है अशोक गहलोत। और यहाँ के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। और राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। थर्ड पे है आपका यानी नेक्स्ट आपका जो गुजरात, जो कि रवि कुमार इसमें शामिल रहे हैं। और गुजरात के वर्तमान सीएम कौन बने हैं? भूपेंद्र पटेल। और यहाँ के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। और गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर। और दल के अन्य सदस्यों के साथ यानी अंतरा चौधरी, अंशुल बंसल, एम श्री कुमार, ये सदस्य भी इसमें शामिल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूनियर नेशनल बालिका हैंडबॉल चैंपियनशिप का खिताब किस राज्य ने जीता है?
तो दोस्तों यह जीता गया है हरियाणा के द्वारा। जूनियर नेशनल बालिका हैंडबॉल चैंपियनशिप का खिताब हरियाणा के द्वारा जीता गया है। किसे हराकर? हिमाचल प्रदेश को हराकर। और हरियाणा की स्थापना कब हुई थी? एक नवंबर 1966 को की गई थी, जो कि सत्रहवां राज्य बना था। और हरियाणा जब जिला बना था तो उस समय हरियाणा में सात जिले थे और ये सात जिले आपके अंबाला, करनाल, रोहतक, महेंद्रगढ़, जींद, गुरुग्राम और हिसार इसमें शामिल था। और हरियाणा का प्रथम गठित जिला जींद था और हरियाणा का क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला भी जींद था। लेकिन गठन के समय सबसे बड़े जिले की बात करें तो सबसे बड़ा जिला आपका हिसार जिला था, लेकिन वर्तमान में आपका सबसे बड़ा जिला सिरसा है। अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान सीएम कौन है? जयराम ठाकुर। और यहाँ के वर्तमान गवर्नर कौन है? राजेंद्रन विश्वनाथ अरलेकर। और हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला। सेकंड है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के वर्तमान सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। और था आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। और सीएम कौन है, यानी के राज्यपाल यानी गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स में कितने खेलों को शामिल किया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा, यानी छह खेलों को। फरवरी में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स में छह खेलों को शामिल किया गया है। यानी पहले खेलो इंडिया यूथ गेम्स में उन्नीस यानी उन्नीस खेल जो थे आपके शामिल थे, लेकिन जिसे बढ़ाकर अब कितना कर दिया है? पच्चीस कर दिया है। हरियाणा में अगले साल यानी 2022 में 5 से 14 फरवरी तक खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया जाएगा और खेलो इंडिया यूथ गेम्स की पूरी कमान कंसल्टेंसी कंपनियों के हाथों में होगी। खेलों के आगाज और समापन को भव्य और रंगारंग बनाने के लिए करीब 50 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। इस बार इस खेलों में खेलों की संख्या 19 से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? 25, जिसमें से पाँच भारतीय पारंपरिक खेलों को भी शामिल किया गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अधिकतर गेम्स आपके पंचकूला में स्थित ताऊ देवीलाल स्टेडियम में किए जाएँगे। वॉलीबॉल, हैंडबॉल के लिए पंचकूला में ही इंडोर स्टेडियम में खेला जाएगा, जबकि केवल साइकिलिंग के लिए दिल्ली, हॉकी आपकी शाहबाद में और स्विमिंग की प्रतियोगिता चंडीगढ़ में कराई जाएगी। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत 2018 में मनोहर लाल खट्टर के द्वारा की गई थी और इसका पहला आयोजन दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में खेला गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में दो दिवसीय जूडो की तेईसवीं प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों यह किया गया है आपके हरियाणा के गुरुग्राम जिले में, जिसमें दो दिवसीय जूडो की तेईसवीं प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। शहर के दौलताबाद स्थित यानी गुरुग्राम जूडो अकादमी में आयोजित दो दिवसीय तेईसवीं प्रतियोगिता का आयोजन डॉक्टर जिगारो कागो जूडो प्रतियोगिता का समापन रविवार को हुआ है। प्रतियोगिता में गुरुग्राम की 10 जूडो अकादमी के अलावा झज्जर, शाहबाद, भिवानी, जींद, फरीदाबाद की अकादमी और दिल्ली की तीन अकादमियों ने भाग लिया था। ओवरऑल ट्रॉफी में गुरुग्राम पहले नंबर पर रहा है, जबकि दूसरे पर भिवानी और तीसरे पर शाहबाद रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की खेल नीति को जानने के लिए कौन से राज्य का दल हरियाणा पहुँचा है? तो दोस्तों यह पहुँचा है यानी आपके ऑप्शन नंबर डी यानी गुजरात का। हरियाणा की खेल नीति जानने के लिए गुजरात राज्य का दल हरियाणा पहुँचा है। और गुजरात के वर्तमान सीएम कौन है? भूपेंद्र पटेल। और यहाँ के वर्तमान गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। और गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर। और हरियाणा की स्थापना आपकी एक नवंबर 1966 को की गई थी। राज्यपाल कौन है वर्तमान में? बंडारू दत्तात्रेय। और वर्तमान मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर है। और उप मुख्यमंत्री कौन है? दुष्यंत चौटाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश के कांग्रेस विधि विभाग में किसे प्रदेश महासचिव के पद पर नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों यह किया गया है अमनदीप सैनी को, जो कि हरियाणा प्रदेश कांग्रेस विधि विभाग में प्रदेश महासचिव के पद पर नियुक्त किया गया है। अब बात कर लेते हैं तेरह सितंबर के रिवीजन के बारे में। हरियाणा के यमुनानगर जिले में किस छात्र को राष्ट्रपति के द्वारा इंस्पायर अवार्ड मानक से सम्मानित किया जाएगा? तो दोस्तों यह किया जाएगा गौरव सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने नेशनल इंस्टीट्यूट फ्रेमवर्क रेटिंग 2021 में चौवालीसवां स्थान प्राप्त किया है? तो दोस्तों यह क्या था कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के सत्तर खिलाड़ी कौन से नंबर की राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियन में हिस्सा लेंगे? तो दोस्तों ये ले होंगे आपकी साठवें नंबर की राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में हरियाणा के सत्तर खिलाड़ी भाग लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस खिलाड़ी को टाटा एआई ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो दोस्तों यह बनाया गया है नीरज चोपड़ा को, जो कि टाटा ए आई ए ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और नीरज चोपड़ा के द्वारा टोक्यो ओलंपिक में जेवलिन थ्रो में 87.58 मीटर भाला फेंक कर भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता था।
और भारत के द्वारा टोक्यो ओलंपिक में कुल सात पदक जीते गई है, जिसमें से एक गोल्ड मेडल, दो सिल्वर और चार कांस्य पदक शामिल है। और नीरज चोपड़ा हरियाणा के पानीपत जिले के निवासी है और ये पानीपत जिले के गांव खंडरा के रहने वाले हैं। और टोक्यो ओलंपिक में भारत के द्वारा किन किन व्यक्तियों के द्वारा ये पदक जीते गए दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना। और टोक्यो पैरालंपिक में भारत के द्वारा कुल कितने पदक जीते गए यह भी हमें बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले के निवासी किसान संजय यादव को जल संरक्षण अवार्ड प्रदान किया है? तो दोस्तों यह थे आपके रेवाड़ी जिले के रहने वाले किसान संजय यादव को जल संरक्षण अवार्ड प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस महिला खिलाड़ी को the great wall of India कहा गया है? तो दोस्तों यह कहा गया है महिला हॉकी खिलाड़ी सविता पुनिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का नया लोकायुक्त किसे बनाया गया है? तो दोस्तों यह बनाया गया था हरिपाल वर्मा को। और आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, कृपया कमेंट करके जरूर बताएं कि हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है। हमारे पास फोर ऑप्शन है, भीम पुरस्कार, सूर सम्मान, चौधरी देवीलाल या मुख्यमंत्री रत्न पुरस्कार। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।